Dear students, आज हम पौधे एवं जल संबन्दों के चर्चा करेंगे. जैसा कि सब जानते हैं, पर्यावरण के विभिन्यकारक पादपों की प्रैस समस्च जविक क्रियाओं को प्रभावित करते हैं. किन्तु यह भी सब्ते हैं कि पादपों द्वारा पर्यावरण भी प्रभावित होता हैं. प्रत्यक स्थान की वनस्पती उस स्थान के पर्यावरण से अनुक्रिया करते हुए, रिस्पॉंस देते हुए एड़्जस करती हैं, जिसके कारण प्लांट्स के अंदर, बाहर और अंदर, आंत्रिकी और कारिकी में चेंजेस होते रते हैं. इस अर्थाग पॉधों में वातावरण के अनुरूप ढ़लने की ख्षमता पाई जाती हैं. इन परिवर्थनों के कारण पॉधे कोई विशेश वातावरण को सहन करने में, स्वयम को नश्ट होने से बचाने या उनसे अधिक्तम लाप्रप करने की ख्षमता अर्जित कर सकते हुँ. तो इसको हम पाधप अनुकूलन करते हैं. यदि हम पाधपो के जल संबंद में, जैसे पॉधों में विभिन ने जो कारिकी प्रक्रियाएं होती हैं, जैसे बीजों का अंकुरन, मूल द्वारा जल का अवशोशन, वाशपोर सर्जन, प्रकास संशलेशन, श्वसन, व्रध्धी और जैवरासानिक क्रियाओं को प्रभ करता है, जिसके प्रभाव, पारिस्तिती की प्रभाव दिखाई देते हैं, जला भाव या जल की अधिक्ता से पॉधों में ऐसे अनुकूलन हो जाते हैं, कि वे सफलता पूर्वक अपना जीवन निर्वा कर सकते हैं, इसे जल पारिस्तिती की अनुकूलन कहते हैं, वार्मि और उन्होंने पौधों को उनके जल संबंदों के आधार पर चार समूओं में विभाजित किया जलोद भिद, मरूद भिद, समोद भिद और लवणिये जल में रहने वाले लवणोद भिद आज हम मरुद भिदी, मरुद भिद पादपों के बारे में कुछ उनके आवासों के बारे में जानेंगे मरुद भिद शुष्क आवास के पौधे होते हैं ऐसी शुष्क दशा या जीरिक कंडिक्षन का प्रमुक लक्षन होता है सुखा जिन में वाश्पो सर्जन की मात्रा जल अउश्षन से अधिक होती है मरुद भुदे आवास तीन प्रकार के होती है पहला बहतिक रूप से शुष्क फिजिकली ड्राय इस प्रकार के आवास में जल की वास्तिविक कमी होती है और ये मरुस्थल, रॉक सर्फेस, शुष्क शेत्र, व्रक्षों के तनों आदी की रूप में पाये जाते हैं मरुस्थल बहुतिक रूप से शुष्क आवास का प्रारूपिक उधारण है यहां वडशा पहुत कम होती है ब्रदा, पोरस, सेंडी होती है, रेतीली होती है अधिकांश जो वडशा जल है वो गुरुत्वा कर्शन तथा एवोपरिशन वाश्पन के द्वारा चला जाता है दिन के समय वायू मंडलिय तापमान अठावन डिग्री सेंटिग्रेट तक पहुँचता है ब्रदा तापमान 65 डिग्री तक पहुँच जाता है और उच्चत आपमान के साथ साथ शुष्क हवाय भी यहां का लक्षन है दूसरा जो मरदूत भी आवास है, वो कारी के रूप से शुष्क कारी के रूप से शुष्क आवास में यहां जलकी मात्रा तो होती है, पर्याप्त होती है लेकिन पौधे प्रतिकूल अवस्थाएं होने के कारण प्रतिकूल अवस्था यानि जैसे लवणों की अधिक्ता, अमलियता तथा कम ताप्मान के कारण उसे अवशुषित नहीं कर पाते है जिन इस्थान नों पर म्रदा ताप्मान कम होता है ठंडे मरुस्थल कहलाते है यहां म्रदा जमीवी अवस्था में या बर्व से ढकी होती है जैसे आवास टुंडरा, अल्पाइन रीजन्स में पाए जाते हैं कई बार कारी की शुष्कता कुछ आवश्यक तत्वों जैसे जिंक या मॉलब डिनम की अनुपस्तिती के कारण भी होती है तीसरे प्रकार का आवास जो की भौतिक और कारे की रूप दोनों तरह से ही शुष्कों इन आवासों में पानी की वास्थी कमी तथा पौधों द्वारा उनके अवश्यक्रशन की असमर्ता दोनों ही कारण उपस्तित होते हैं ऐसे अवास उचे परवत की धलान पर पाये जाते हैं मरुद्भिद शुष्क्ता से बचने के लिए प्रतेक अनुकूलन प्रदर्शित करते हैं इनकी हम दो श्रेणिया हो सकती हैं जीरोमॉर्फिक तथा जीरोप्लास्टिक जीरोमॉर्फिक अनुकूलन जो की जैनेटिक रूप से कंट्रोल दोते हैं और ये लक्षण आवास के अनुसार नहीं बलकी स्वतेही उत्पन होते हैं जैसे काट्टोना, फिलोड्स, फिलोकलेड्स, इत्याधी ये जीरो मॉर्फिक लक्षणों की उदार, जीरो प्लास्टिक जो लक्षण या केरक्टर्स होते हैं, वो वंशा नुगत नहीं होते हैं, ये आवास की शुष्कता के कारण उत्पन होते हैं, जैसे पौधों का बोनापन, शुष्कता की तीवृता द्वारा निर्धारित होत मरुद्विदों को शुष्क आवास के पादब भी कहते हैं वैसे मरुद्विदों की सही परिभाशा देना कई बार कठेन होता है लेकिन फिर भी बे पौधे जो ऐसी भूमी में उकते हैं जिसमें सामाने रितु में भी दो सेट डेसी मीटर गहराई तक भी जल उपलब ना हो मरुद्विद कहलाते हैं एक ओपिन हेमर के अनुसार ऐसे पौधे जिनमें आकारिकी शारीरी वे शारीर क्रियात मक ऐसे अनुकूलन ये रुपांतरन हों की वे वद्दवरेनी ये जला भाव में भी जीवित रह सकें त आज हमने देखा कि मरुद्विद किन किस तरह के आवासों में रहते हैं अपने नए लेक्चर में मैं जीरो फाइट्स के वरगी करण पर चर्चा करेंगे